शिक्षामित्रों को लेकर योगी सरकार ने लिया एहम फैसला सर्वोचन यायालाईद्वारा शिक्षामित्रों के संबंद में 25 जुलाई 2017 को पारित आदेश के अनुपालन में राज्य सरकार ने एहम फैसले लिये है राज्य सरकार ने शिक्षामित्रों को शिक्षक बनने का मौका दिया है, TET कराकर शिक्षक भर्ती में 2.5 अंग प्रतिवर्ष अधिक्तम 25 भारांग देते हुए लाभानवित किया जाएगा, राज्य सरकार द्वारा अक्टूबर में TET परीक्षा का आयोजन कराकर ऐसे सभी सभी शिक्षामित्रों को अनिवार्य प्राप्त करने का अवसर भी प्रदान किया जाएगा, शिक्षक पात्रता परीक्षा के आयोजन के बाद परिशदिय प्राथम एक स्कूलों में सहायक अध्यापक के पदपर चयन हेतु यतोचित संख्या में रिक्तियों का माह दिसंबर 2017 में प्रकाशित कराया जाएगा, सभी पात्र अभियर्थियों को आवेदन करने का अवसर दिया जाएगा, तब तक सभी शिक्षामित्रों को दस हजार रुप्ये प्रतिमाह मान देया एक अगस्त 2017 से दिया जाएगा, प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए औ और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी आएगा, उसे भी दबा दीजिए